वेल्कम बैक फ्रेंड्स स्वागत आपका फिर से आज की मजदार पहलियों में तो आज की पहली पहली आपके सामने हैं इस पिक्चर में ऐसा क्या है जिसको देखकर आप बता सकें कि इन दोनों में कौन मुरक है ए या भी ध्यान से देखिए और बताईए तो दोस्तों क्या आपको आंसर पता चला कि दोनों में कौन मुरक है अगर हां तो आंसर कमेंट बॉक्स में लिखिए अब चलिए मैं आपको इस पहली का आंसर बताता हूं कि इन दोनों में कौन मुरक है तो पहले ए को देखते हैं वो नहाते हुए मुबाइल चला रही है और आपको लगता है कि नहाते हुए hair dryer का यूज़ करना चाहिए उसको नहाते हुए current भी लग सकता है तो आपको इस पहली का अंसर पता चली गया होगा कि इसमें बीमूरक है अब चलते हैं अगले पहली की तरफ तो दोस्तों आपके सामने दो picture है इन दोनों picture को मिला कर एक word बनेगा वो word क्या बनेगा यह आपको सोच कर बताना है तो सोचिए और बताईए और अगर आपको अंसर पता है तो comment कीजिए तो दोस्तों क्या आपको इस पहली का अंसर पता चला अगर हाँ तो comment box में लिखिए अब चलिए मैं आपको इस पहली का अंसर बताता हूँ तो left में जो picture है वो एक heart का है और जो दूसरे तरफ picture है इस तरह की line को beat कहते हैं तो दोनों picture को जो मिला के word बनेगा वो बनेगा heart beat तो दोस्तों उमित करता हूँ आपको यह पहली पसंद आयोगी और अपने चैनल को लाइक और सब्सक्राइब तो करी दिया होगा अब चलते हैं अगले पहली के दरफ तो दोस्तों इस picture को ध्यान से देखिए इस picture में नीचे पांच pictures दिये हुएं गोले के अंदर यह जो picture है नीचे इन picture को आपको उपर दिये गए picture में दूढ़ना है तो दोस्तों देखते हैं कितने picture दूढ़ पाते हैं आप comment कीजिए कि आपने कितना दूढ़ा सभी दूढ़ पाए या कुछ तो दूढ़िए और बताईए तो दोस्तों आप कितने picture दूढ़ पाए comment box में लखिए अब चलिए मैं बताता हूँ कि इस picture में यह सारे picture कहा कहा है मैं आपको बताता हूँ तो पहला picture यह है फिर दूसरा picture यहाँ पर है फिर दिसरा picture यह रहा फिर चोथा picture यह देखिए यहाँ पर है और पांचो पिक्चर यहाँ है तो दोस्तों कैसर लगा comment में जरूर लिखिए अब चलते हैं अगले पहली की तरफ तो दोस्तों अज की चोथी पहली आपके सामने हैं कि अगर आठ को आदा करने पर इन में से कौन सा अंक मिलेगा आपके पास नीचे चार option हैं तो ध्यान से देखिए सूचिए और comment कीजिए तो दोस्तों क्या आपको answer पता चला या पता है तो comment कीजिए अब चलिए मैं आपको इस पहले का answer बताता हूँ कि जब हम 8 को आदा करेंगे तो नीचे दिए गए answer में से कौन सा answer आएगा तो answer आएगा 8 3 क्योंकि जब हम उसको आदा करेंगे तो यह से आपके सामने जो है वही आएगा तो उम्मीद करता हूं दोस्तों इस पहले का answer आपके समझ में आया होगा तो थाइंक्यू दोस्तों वीडियो को देखने के लिए चैनल को लाइक और सब्साइब करना ना भोले थाइंक्यू 2 कर दो sabा हूँ आपके समझ में करेंगा तो कर दोस्तों थाइंक्यू आपके लाइंक्यू